Dopamine क्या है? आज के ज़माने में काम करना और लगातार अपडेट रहना हर किसी के लिए एक चुनौती है, लेकिन इस रोज़ बदलती दुनिया में हैप्पी रहने की चुनौती को झेलना किसी आम इंसान के लिए आसान बिल्कुल नहीं है। इसी कंडीशंस के कारण हमारे जीवन में आदि मतलब अलग-अलग नमूने की एंट्री होने लगती है। इसके अलावा कुछ शारीरिक और मानसिक परेशानियों के कारण भी हार्मोन असंतुलन जैसी समस्याएं जीवन में आ जाती है। लेकिन यकीन मानिए, मूड को बेहतर करने और लाइफ को बेहतर बनाने में happy hormones की भी अहम भूमिका है। वहीं कुछ सैड हार्मोन्स भी होते हैं जो इंसान को उदास बना सकते हैं। इन सैड हार्मोन्स से पीड़ित ज़्यादातर लोग इसका इलाज डिप्रेशन समझकर करवाते हैं, लेकिन इन happy hormones को अगर बूस्ट किया जाए यानी कि अपडेट किया जाए तो न सिर्फ मूड को खुशनुमा बनाया जा सकता है, बल्कि ये आपके जीवन में कई सकारात्मक बदलाव भी ला सकते हैं। मानसिक चिकित्सक यानी कि कई साइकोलॉजिस्ट भी इन हार्मोन को बूस्ट करने की सलाह देते हैं। इसलिए इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि DOPAMINE क्या है, इसके अलावा DOPAMINE शरीर को कैसे प्रभावित कर सकता है, ये भी बताऊंगा कि DOPAMINE का बूस्ट वर्क प्लेस पर कैसे आपको स्टार बना सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मैं हूं DR PATHAN, मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका बहुत-बहुत स्वागत है। तो पहले हम जान लेते हैं कि DOPAMINE क्या है। What is dopamine? Dopamine दिमाग में मतलब जो बनने वाला एक न्यूरोट्रांसमीटर है। मूल रूप से यह न्यूरॉन्स के बीच एक केमिकल मैसेंजर के रूप में काम करता है। DOPAMINE दिमाग में तब रिलीज होता है जब आपका दिमाग एक इनाम की उम्मीद कर रहा होता है। जब आप किसी निश्चित एक्टिविटी को खुशी मान लेते हैं तो DOPAMINE का स्तर बढ़ाने के लिए सिर्फ उस एक्टिविटी को करने की आवश्यकता होती है। ये कुछ भी हो सकता है, कोई ख़ास खाना हो सकता है, शॉपिंग हो सकता है, शादी हो सकता है, कोई मीटिंग्स हो सकते हैं, कोई बिजनेस हो सकता है, सेक्स या कोई भी अन्य चीज़ जिसे करने में आपको खुशी मिलती हो। उदाहरण के लिए मान ले कि आपको घर में बनी हुई कोई डिश जैसे कि दाल चावल खाने की खुशी मिलती हो। ऐसे में जब भी आप दाल चावल की खुशबू सूंघते हैं या उसे बनते हुए देखते हैं या उसका सेवन करते हैं तो आपके दिमाग में DOPAMINE की मात्रा बढ़ जाती है। DOPAMINE की बढ़ी हुई मात्रा इसके सेवन की इच्छा को मजबूत करती है। इसके अलावा भविष्य में इस इच्छा को पूरा करने पर ध्यान आकर्षित करती है। ये मोटिवेशन, इनाम और रीइंफोर्समेंट के किसी चक्र की तरह होता है। अब कल्पना करें कि आपकी दाल चावल खाने की इच्छा है, लेकिन आपके दफ्तर में के दफ्तर के जो लोग आपके सामने टिफ़िन को खा जाए और आप चाहते हुए भी उन्हें रोक न पाए। ये स्थिति आपके दिमाग में DOPAMINE के लेवल को कम कर सकती है। ये स्थिति आपके मूड को भी ख़राब कर सकती है।
इस, इससे आपके मन में अपने पसंदीदा काम को पूरा करने की प्रबल इच्छा जाग सकती है, जिसे आप किसी भी तरह से पूरा करना चाहोगे। DOPAMINE को कई मायनों में फील गुड यानी कि फील गुड हैप्पी न्यूरोट्रांसमीटर माना जाता है। DOPAMINE का संबंध दिमाग में खुशी और इनाम की भावना के साथ जुड़ा हुआ है। बेशक यह इतना आसान नहीं है जितना कि दिखता है। वास्तव में इस जटिल रसायन को समझना भी बहुत जटिल यानी बहुत मुश्किल होता है। DOPAMINE का संबंध न्यूरोलॉजिकल और फिजियोलॉजिकल कामकाज से है। DOPAMINE शरीर के अंगों के फंक्शंस, मनोदशा और यहाँ तक कि हमारे फैसले लेने की क्षमता के लिए भी जिम्मेदार माना जाता है। इसका संबंध कुछ मूवमेंट और मनोरोग विकारों से भी जुड़ा हुआ है। इस फील गुड फंक्शन के अलावा DOPAMINE शरीर के कई अन्य फंक्शन में जुड़ा होता है। इनमें शामिल है ब्लड फ्लो, पाचन यानी कि डाइजेशन, एग्जीक्यूटिव फंक्शनिंग, हार्ट और किडनी फंक्शन, मेमोरी और फोकस, मूड और भावनाएँ, mood and emotions, mood motor control, दर्द की प्रक्रिया यानी कि pain pain processing, pancreas function और इंसुलिन रेगुलेशन, आनंद और इनाम पाने का व्यवहार, pleasure and reward seeking behaviour, नींद यानी कि स्लीप, स्ट्रेस रिस्पॉन्स एक्सेट्रा। ध्यान रखिए, DOPAMINE अकेले काम नहीं करता है, ये अन्य न्यूरोट्रांसमीटर और हार्मोन जैसे सीरोटोनिन और एड्रेनालाईन के साथ काम करता है। पर्यावरणीय फैक्टर्स भी आपकी शारीरिक और मानसिक सेहत को भी प्रभावित करती है। DOPAMINE आपको कैसे महसूस कराता है? नेक्स्ट है, how does dopamine make you feel. दिमाग में जब DOPAMINE का लेवल सही मात्रा में होता है, मूड आमतौर पर बेहतर ही रहता है। यह हार्मोन सीखने, योजना बनाने और प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए बेस्ट होता है। DOPAMINE का संबंध हो सकता है अलर्टनेस, फोकस, मोटिवेशन, प्रसन्नता यानी कि happiness. DOPAMINE की मात्रा अगर अचानक बढ़ जाए तो आपके दिमाग में खुशी के अस्थायी लहर का विकास हो सकता है। अब हम जानते हैं अगर आपका DOPAMINE लेवल कम हो तो क्या होता है। मूड खराब रहने के पीछे DOPAMINE का लो लेवल भी एक वजह हो सकता है। अलर्टनेस घट जाती है, एकाग्रता यानी कि कंसंट्रेशन में समस्या आती है, मोटिवेशन में कमी आ जाती है, किसी काम में जोश नहीं महसूस होता, कोऑर्डिनेशन घट जाता है, मूवमेंट में समस्या आती है, नींद के समय में कमी आ जाती है, स्लीपलेसनेस। तो संभव है कि आपका DOPAMINE लेवल कम हो सकता है। वैसे बता दूं कि DOPAMINE की कमी के कारण अधिक सोने की समस्या भी हो सकती है।
जबकि कम सोना भी DOPAMINE के लेवल को कम कर सकता है। साल 2012 की स्टडी के अनुसार पर्याप्त नींद न लेने पर सुबह के समय DOPAMINE रिसेप्टर्स में DOPAMINE की उपलब्ध उपलब्धता में कमी आ सकती है। अब बात करते हैं DOPAMINE लेवल में कमी से होने वाली समस्याएं, Conditions associated with low dopamine levels. कुछ स्थितियां, कंडीशंस ऐसे हैं जिनका संबंध लो DOPAMINE लेवल से हो सकता है, जैसे कि पहला है पार्किंसंस डिसीज। इसके लक्षण में शरीर में कंपकंपी आना, मूवमेंट धीमा होना जाने की समस्या और कभी-कभी मानसिक की समस्या होना शामिल हो सकता है। दूसरा है डिप्रेशन। इसके लक्षणों में उदासी, सोने में समस्या होना और संज्ञानात्मक व्यवहार में बदलाव आ जाना शामिल है। तीसरा है DOPAMINE ट्रांसपोर्टर डेफिशिएंसी सिंड्रोम। इस सिंड्रोम को इन्फेंटाइल पार्किंसोनिज्म डिस्टोनिया भी कहा जाता है। इस समस्या के कारण मूवमेंट से जुड़ी समस्याएं भी हो सकती है। इसके लक्षण भी पार्किंसंस बीमारी के समान ही होते हैं। अब जानते हैं DOPAMINE की मात्रा ज़्यादा होने पर क्या होता है। What happens when you have too much dopamine. Dopamine की स्तर अगर बहुत बढ़ जाए तो आप खुद को दुनिया का किंग महसूस करते हैं, भले ही थोड़ी देर के लिए क्यों ना हो। ये आपको गंभीर ओवरड्राइव में भी डाल सकता है। DOPAMINE की अधिकता होने पर कुछ समस्या हो सकती है, जैसे कि उन्माद यानी कि मैनिया, दूसरा है दुस्वप्न यानी कि हेलुसिनेशंस और तीसरा है डिल्यूजन्स। इसके अलावा बहुत ज़्यादा DOPAMINE के स्राव में कुछ कारक अहम भूमिका निभा सकते हैं, जैसे कि मोटापा यानी कि ओबेसिटी, लत यानी कि एडिक्शंस, सिजोफ्रेनिया। असल में DOPAMINE का संबंध खुशी और इनाम की भावना से जुड़ा हुआ है। यह उपलब्धि से जुड़ा हार्मोन है। शरीर में DOPAMINE की मात्रा जितनी अधिक होगी उतना ही फोकस आप काम पर रख बनाए रख पाएंगे। DOPAMINE किसी इंसान की क्रिएटिविटी और एकाग्रता को बढ़ा सकता है। ये आपको अपना टारगेट पूरा करने के लिए मोटिवेट भी करता है। अगर आप तय समय में अपने टारगेट पूरा कर लेते हैं तो जाहिर सी बात है कि ये आपके करियर को बूस्ट करने में मदद करता है। इसके अलावा DOPAMINE सोशल और प्रोफेशनल लाइफ में आपकी फैसला लेने की ताकत यानी क्षमता को बढ़ा देता है। इससे आप ज़्यादा बोल्ड फैसले और परफेक्ट फैसले ले सकते हैं। ये आपको बेहतर काम करने की प्रेरणा देता है। बस ज़रूरत है इस बात की DOPAMINE को आप अपने लक्ष्य से जोड़ दीजिए। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा ये मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट्स करके बताइए। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करना और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।